हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात छात्रों। हम bihari k dohe पढ़ रहे हैं। पिछले दस दोहों के बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ लिया है। हम ग्यारहवें दोहे से इस वीडियो में शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। को छूट्यो इहि जाल परी, कत कुरंग अकुलात, ज्यो ज्यो सुरझी भज्यो चहत, त्यों त्यों उरझत जात। को छूट्यो इहि जाल परी, कत कुरंग अकुलात। कत का मतलब है क्यों, कुरंग का मतलब है हिरण, अकुलात का मतलब है छटपटाना या व्याकुल होना, सुरझी का मतलब है सुलझाना, भजो मतलब भागना, उर्जत मतलब उलझना। इसमें कवि बिहारी ने मोहमाया से ग्रस्त व्यक्ति की व्यवस्था का चित्रण किया है कि व्यक्ति मोहमाया से जो ग्रस्त व्यक्ति होता है वो उससे निकलने की कोशिश करता है लेकिन निकल नहीं पाता है। तो कवि बिहारी जी कहते हैं कि हे मृग, मृग के उदाहरण से वो सांसारिक व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं। अन्योक्ति अलंकार है इसमें। मृग के उदाहरण से सांसारिक व्यक्ति के बारे में बताया गया है। कवि बिहारी कहते हैं कि हे मृग, तू क्यों छटपटा रहा है? कत कुरंग अकुलात, हे मृग तू क्यों, क्यों अकुलात मतलब क्यों छटपटा रहा है? इस जाल में पड़ने के बाद कौन छूट पाया है? को छूट्यो, कौन छूट पाया है? यही जाल परी, इस जाल में पड़ने के बाद, अर्थात कोई नहीं छूट पाया है। जो जो तू इसे सुलझा कर भाग जाना चाहता है, जो जो सुरझी भजो चहत, जो जो तू इसे सुलझा कर भाग जाना चाहता है, त्यों त्यों उतना ही ज्यादा तो इसमें उलझता जाता है। छूटना चाहकर भी नहीं छूट पाता है। तो इसमें दूसरा अर्थ क्या है कि कोई भक्त किसी मोह माया से ग्रस्त सांसारिक व्यक्ति से कहता है कि अरे जीव, इस मोह माया के जाल में पड़कर आज तक कोई नहीं छूट पाया है। तुम जितना ज़्यादा इसे सुलझा कर निकलना चाहते हो उतना ज़्यादा इसमें और उलझ जाओगे, अर्थात इस सांसारिक मोह माया से मुक्ति कठिन है। अगला है, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुखाए, सोह करे बोहनु हंसे then कहे नट जाए। लुकाए का मतलब है छिपाना, बतरस मतलब बातों का रस, लाल यहाँ पे लाल आया कृष्ण के लिए, लाल के मतलब श्री कृष्ण की मुरली को गोपियाँ छिपा लेती हैं, लुखा लेती हैं, अर्थात छिपा लेती हैं। किसके लिए? बतरस लालच के लिए, बातों के रस के आनंद के लिए, उनके साथ बातों का आनंद लेने के चक्कर में वो उनकी मुरली को छिपा लेती हैं। सोह करे बोहनु हंसे then कहे नट जाए। वो सोह का मतलब होता है सौगंध, और नटी मतलब मना करना। इसमें कृष्ण व गोपियों के बीच चल रही हंसी ठिठोली का चित्र अंकित किया गया है। कवि के द्वारा गोपियों और कृष्ण के बीच चल रही हंसी ठिठोली का चित्र अंकित किया गया है। कवि बिहारी कहते हैं कि गोपियां श्री कृष्ण से गोपियां श्री कृष्ण से बातों का रस लेने के लालच में उनकी मुरली को छिपा लेती हैं। गोपियां श्री कृष्ण से बातों का रस लेने के लालच में उनकी मुरली छिपा लेती हैं। कृष्ण जब उनसे मुरली देने के लिए कहते हैं, देन कहे नट जाए। कृष्ण जब उनसे मुरली देने के लिए कहते हैं तो पहले तो वे सौगंध खा जाती हैं, सौगंध खा लेती हैं, फिर बोहों से हंसने लगती हैं, बोहों से इशारों में हंसने लगती हैं, जिससे लगे कि वे झूठ भी बोल रही हैं। सौगंध भी खा रही हैं, बोहों से हंसती हैं, जिससे ये भी लगे कि झूठ बोल रही हैं। और जब कृष्ण मुरली देने के लिए कहते हैं ना, तो वे साफ मना कर देती हैं, नट जाती हैं, अर्थात मना कर देती हैं। अर्थात गोपियां कृष्ण से ज्यादा समय तक बातें करने का आनंद लेने के लिए वो ऐसा करती हैं। अगला है, नाची अचानक ही उठे बिनु पावस बन मोर, जानती हो नंदित करी यह दिशि नंद किशोर। नाची अचानक ही उठे बिनु पावस बन मोर। पावस है वर्षा ऋतु, पावस मतलब वर्षा ऋतु, बिना वर्षा ऋतु के ही मोर अचानक ही नाचने लग गए। नंदित का मतलब है आनंदित, दिशि मतलब दिशा, नंद किशोर मतलब कृष्ण। इस दोहे में विरह वेदना से व्याकुल नायिका को उसकी सखियां सांत्वना देती हुई कहती हैं। नायिका विरह वेदना से व्याकुल है, श्री कृष्ण के विरह में व्याकुल है। अब उसकी सखियां उसे सांत्वना देती हुई कहती हैं कि हे सखी, बिना वर्षा ऋतु बिन पावस बन मोर, बिना वर्षा ऋतु के ही आज वन में मोर अचानक ही नाचने लग गए हैं। नायिका को सांत्वना देती हुई उसकी सखियां कहती हैं कि हे सखी, बिना वर्षा ऋतु के ही आज वन में मोर अचानक ही नाचने लग गए हैं। ऐसा लगता है नंद किशोर अर्थात श्री कृष्ण इस दिशा में, यह दिशि इस दिशा में वन विहार के लिए निकल पड़े हैं और उनकी सांवली कांति को देखकर अर्थात उनके काले रंग की चमक को देखकर मोरों को भी बादलों का भ्रम हो गया है और वे आनंद से नाचने लग गए हैं। अगला है, लिखन बैठी जाकी छवि गही गही गरब गरूर, भय न केते जगत के चतुर चितेरे कूर।
लिखन बैठी जाए की छवि, छवि का मतलब है यहाँ पर रूप सौंदर्य का चित्र। छवि मतलब रूप सौंदर्य का चित्र, छवि का चित्रण। गही गई मतलब धारण करके, गर्व का मतलब है गर्व और गरूर का मतलब है अहंकार। छवि मतलब रूप सौंदर्य का चित्र, गही गई का मतलब धारण करना या धारण कर करके, गर्भ का मतलब गर्व, गरूर का मतलब अहंकार। भय का मतलब है हो गए, कहते जगत के, इस संसार के। केते मतलब कितने ही, हो गए, केते मतलब कितने ही। चतुर मतलब चतुर या चालाक, चितेरे मतलब चित्रकार, चित्रकार। और कूर का मतलब है मूर्ख या असफल, असफल या मूर्ख। इसमें कवि ने नायिका के रूप सौंदर्य का वर्णन किया है। कवि बिहारी कहते हैं कि कि नायिका के रूप सौंदर्य का चित्र बनाने के लिए इस संसार के, जगत के कितने ही, कहते मतलब कितने ही गर्वीले और अहंकारी, गर्वीले और अहंकारी, जिनको अपनी कला के ऊपर गर्व था और अहंकार था, चित्रकार आए। बिहारी जी कहते हैं कि नायिका के रूप सौंदर्य का चित्र बनाने के लिए इस संसार के न जाने कितने गर्वीले और अहंकारी चित्रकार आए, परंतु वे उसके सौंदर्य का सही अंकन न करने के कारण असफल होकर लौट गए। क्रूर का मतलब असफल, असफल होकर लौट गए। इसका भाव ये है कि इस नायिका की सुंदरता पल पल बदलती रहती है। नायिका की सुंदरता पल पल बदलती रहती है, वह एक जैसी नहीं रहती है। चित्रकार चित्र बनाकर जैसे ही उसका मिलान करता है उसे भिन्नता दिखाई देती है और उसका महान चित्रकार होने का गर्व और अहंकार क्या हो जाता है, चूर चूर हो जाता है। इस दोहे में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार भी है, अनुप्रास अलंकार भी है और अतिशयोक्ति अलंकार भी है। बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया गया है, इसलिए अतिशयोक्ति अलंकार है। अगला है, झीने पट में झुलमुली झलकती ओप अपार, सुरतरु की मनु सिंधु में लस सिंधु में लसती से पल्लव डार। झीने का अर्थ है महीन या पारदर्शी, पट मतलब वस्त्र, जो महीन वस्त्र होते हैं, पारदर्शी वस्त्र, उनके लिए कहा गया झीने पट। झुलमुली ये कान का आभूषण होता है, इसको हम झुमकी भी कह सकते हैं। झुमकी जो कान में पहने जाने वाला जो आभूषण है वो है झुलमुली। झलकती मतलब झलकती है, झलकली मतलब झलकती है। ओप मतलब चमक और अपार मतलब बहुत ज्यादा या अत्यंत। अत्यंत चमक झलकती है झीने पट में, महीन वस्त्रों में। किसकी? झुमकी की। किसकी झुमकी की? नायिका की झुमकी की। उसके महीन वस्त्रों में या पारदर्शी वस्त्रों में अत्यंत चमक झलकती है। सुर तरु मतलब कल्प वृक्ष, देवताओं का वृक्ष। सुर मतलब देवता, तरु मतलब वृक्ष, कल्प वृक्ष, देवताओं का वृक्ष है कल्प वृक्ष। और कल्प वृक्ष की विशेषता होती है इसके नीचे खड़े होकर जो भी इच्छा मांगी जाती है, जो भी इच्छा व्यक्त की जाती है वो पूरी होती है। ये कल्प वृक्ष की विशेषता होती है। मनु सिंधु में, मनु मतलब मानो, मनु मानो मनु, जनु जानो जनहु, किसके वाचक शब्द हैं? उत्प्रेक्षा अलंकार के। सिंधु मतलब समुद्र, लस्ती मतलब सुशोभित होती है, सपल्लव पत्तों सहित, डार मतलब डाली। इसमें भी कवि ने नायिका की सुंदरता का चित्रण किया है। इस दोहे में भी कवि ने नायिका की सुंदरता का ही चित्रण किया है। कवि बिहारी कहते हैं कि नायिका द्वारा पहने गए महीन वस्त्रों में से उसके कान के आभूषण मतलब झुमकी, झुलमली मतलब झुमकी की अपार अत्यंत चमक झलक रही है। कवि बिहारी कहते हैं कि नायिका द्वारा पहने गए झीने वस्त्रों में से, महीन वस्त्रों में से उसके कान के आभूषण, कान के आभूषण झुमकी की अपार चमक झलकती है। यह ऐसे लगती है मनु मानो समुद्र, समुद्र के जल में कल्प वृक्ष, सुरतरु कल्प वृक्ष के की पत्तों से युक्त सपल्लव डार, पत्तों से युक्त डाली शोभा पा रही है। लस्ती मतलब शोभा पा रही है। यह ऐसे लगती है मानो समुद्र के जल में कल्प वृक्ष की पत्तों से युक्त डाली शोभा पा रही है। यहाँ पे अनुप्रास और उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग किया गया है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। अगले पांच दोहे अगले वीडियो में।